मुरादाबाद जनपद की कुंदरकी विधानसभा सीट पर होने वाले उपचुनाव की अधिसूचना जारी होने के साथ ही नामांकन प्रक्रिया प्रारंभ हो गई है। नामांकन प्रक्रिया के पहले दिन किसी भी उम्मीदवार ने नामांकन पत्र दाखिल नहीं किया। हालांकि कांग्रेस सहित विभिन्न राजनीतिक दलों के उम्मीदवारों व निर्दलीय प्रत्याशियों द्वारा नामांकन पत्रों की खरीदारी की गई। इस दौरान सुरक्षा व्यवस्था के व्यापक प्रबंध किए गए थे। गौरतलब है कि 29 कुंदरकी विधानसभा क्षेत्र से जियाउर रहमान बर्क ने विधायक रहते लोकसभा का चुनाव संभल संसदीय क्षेत्र से लड़ा था और वह सांसद चुने गए, लिहाजा उन्हें कुंदरकी सीट खाली करनी पड़ी। इस कारण यहां उपचुनाव हो रहा है। 18 अक्टूबर को अधिसूचना जारी होने के साथ ही नामांकन प्रक्रिया भी आरंभ हो गई है। नामांकन प्रक्रिया के दृष्टिगत कलेक्ट्रेट में सुरक्षा व्यवस्था के व्यापक प्रबंध किए गए। पूरी मुस्तैदी के साथ पुलिसकर्मी ड्यूटी करते दिखाई दिए। सुरक्षा व्यवस्था एवं नामांकन हेतु प्रत्याशियों के साथ आने वाली भीड़ की रोकथाम के लिए अनेक स्थानों पर बैरिकेडिंग की व्यवस्था की गई है। कमिश्नरी से कलेक्ट्रेट तक कोई भी वाहन अंदर नहीं दाखिल हो सकता। CO civil line Arpit Kapoor नामांकन प्रक्रिया के दौरान सुरक्षा व्यवस्था का जायजा लेते दिखाई दिए। कलेक्ट्रेट के अंदर भी अनावश्यक लोगों को नहीं जाने दिया गया। यहाँ कलेक्ट्रेट द्वार के पास मेटल डिटेक्टर द्वार भी लगाया गया, जहां अंदर दाखिल होने वालों की तलाशी के बाद ही कलेक्ट्रेट परिसर में दाखिल होने दिया गया। नामांकन प्रक्रिया के पहले दिन किसी भी प्रत्याशी द्वारा कोई नामांकन पत्र दाखिल नहीं किया गया। नामांकन प्रक्रिया का समय 3 बजे के बाद पुलिस को वहां से हटा लिया गया था। याद दिला दें कि भारत निर्वाचन आयोग द्वारा जारी शेड्यूल के मुताबिक 18 अक्टूबर से शुरू हुई नामांकन प्रक्रिया 25 अक्टूबर तक जारी रहेगी। नामांकन दाखिल करने की अंतिम तिथि 25 अक्टूबर है, जबकि 28 अक्टूबर को नामांकन पत्रों की जांच होगी एवं नाम वापसी की तिथि 30 अक्टूबर निर्धारित की गई है। 13 नवंबर को मतदान होगा और 23 नवंबर को वोटों की गिनती मंडी समिति दिल्ली रोड पर की जाएगी। नामांकन प्रक्रिया के प्रथम दिवस भले ही कोई नामांकन पत्र दाखिल नहीं किया गया, लेकिन कांग्रेस की ओर से वरिष्ठ कांग्रेस नेता चौधरी एहसान खान ने नामांकन पत्र प्राप्त किया। उनके साथ साथ उनकी पत्नी व पुत्र द्वारा भी नामांकन पत्रों की खरीदारी की गई। बताते चलें कि उत्तर प्रदेश की कुल 8 विधानसभा सीटों में सपा कांग्रेस गठबंधन के चलते कांग्रेस के खाते में 2 सीटें आई हैं, जबकि शेष 6 सीटों पर समाजवादी पार्टी अपने उम्मीदवार उतारेगी। कांग्रेस के खाते में गाजियाबाद एवं अलीगढ़ जनपद की खैर विधानसभा सीट आई है। भले ही नामांकन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, बावजूद इसके अभी तक सपा कांग्रेस गठबंधन, भाजपा, बसपा व अन्य राजनीतिक दलों ने अपने प्रत्याशियों के नाम की घोषणा नहीं की है। नामांकन पत्र प्राप्त करने के बाद पत्रकारों से बात करते हुए वरिष्ठ कांग्रेस नेता चौधरी एहसान खान ने बताया।
ये अभी स्थिति गठबंधन की कोई क्लियर नहीं हुई है, क्योंकि समय के अनुसार अगर कोई निर्णय होता तो वो आखिरी निर्णय होगा, लेकिन हमारी अपनी खुद की ये तैयारी है कि फार्म लिए जाए, बाकी के जो डॉक्यूमेंट्स हम पूरे रखें, कल फैसला हो जाए या परसों फैसला हो जाए, फिर भाग दौड़ में फिर समय निकल जाएगा। इसलिए हमने ये पर्चे खरीदे हैं। जैसे भी पार्टी का कोई निर्णय होगा वो शर्मा तो है
ठीक है, कांग्रेस पार्टी से लिया।
कांग्रेस पार्टी के लिए।
किस आपने अपने अलावा और किसके लिए लिए है?
और एक पर्चा जो पूर्व प्रत्याशी हमारी दरख्शा बेगम साहब है, एक इन्होंने लिया है, और जो ब्लॉक अध्यक्ष दाऊद खान है इन्होंने लिया है। तीनों ने हमने ये कांग्रेस पार्टी की तरफ से लिया है। जैसे भी गठबंधन का निर्णय होगा।